नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, Arth Parkash TV में आपका स्वागत है और हमारी खास पेशकश BJP का Lotus ऑपरेशन। जी हां, मध्य प्रदेश के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया आज BJP में विधिवत रूप से शामिल हो रहे हैं। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ वो दिल्ली BJP मुख्यालय में शामिल होंगे। लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया congress से किस तरह से BJP में शामिल हुए, ये सब आप जानना चाहते हैं। आखिर ज्योतिरादित्य सिंधिया की मुलाकात BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री amitshah से किसने कराई? जी हां, एक नाम है जफर इकबाल, वो नाम जो कि आप BJP के प्रवक्ता के रूप में टीवी डिबेट में उनको अक्सर सुनते हैं और साथ ही, अ, महारानी शुभांगिनी गायकवाड़ भी, ए, शामिल है, जिन्होंने BJP आला कमान तक ज्योतिरादित्य सिंधिया को पहुंचाया है। अब हम बात करते हैं जफर इकबाल, अ, BJP में आने से पहले वो एक विदेशी कंपनी में काम करते थे और लाखों का वेतन पाते थे। जफर इकबाल ने ही ज्योतिरादित्य सिंधिया से संपर्क साधा और उसके बाद आखिरकार ज्योतिरादित्य सिंधिया ने congress को छोड़कर BJP का दामन थाम लिया। जफर इकबाल के राजनीतिक आदर्श प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की राजनीतिक कला कौशल से प्रभावित होकर जफर इकबाल ने राजनीति में कदम रखा। बेहद ही मृदभाषी और मिलनसार जफर इकबाल ने अपने काम के बलबूते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और amitshah का भरोसा जीता और यही वजह है कि मध्य प्रदेश में ऑपरेशन Lotus चलाने का जिम्मा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जफर इकबाल को सौंप दिया। जफर इकबाल ने इस पूरे ऑपरेशन को बड़ी ही संजीदगी और तरीके से अंजाम दिया। congress का एक बड़ा किला, congress के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ को जोरदार झटका देकर और congress आला कमान को झटका देकर BJP ने एक नई शुरुआत ऑपरेशन Lotus के तहत की है। BJP पर नजर रखने वाले राजनीतिक जानकार बताते हैं कि जफर इकबाल और ज्योतिरादित्य सिंधिया पहले से ही जानते थे। दिल्ली में मुलाकात उनकी अक्सर होती रहती थी। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ही पेशकश की जफर इकबाल को और उसके बाद जफर इकबाल ने इस पूरे मामले को प्रधानमंत्री और गृह मंत्री तक, अ, पहुंचाया और उसके बाद शुरुआत हो गई ऑपरेशन Lotus की। जी हां, बताते हैं कि जफर इकबाल की ज्योतिरादित्य सिंधिया से 5 बार मुलाकात हुई। पहले से ही इस बात को जब पक्की हो गई ज्योतिरादित्य सिंधिया और जफर इकबाल की कि ज्योतिरादित्य सिंधिया congress छोड़कर congress छोड़कर और BJP में आना चाहते हैं। हम आपको बता दें कि आपको याद होगा कि जब धारा 370 हटाई गई थी तब ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मोदी सरकार का समर्थन किया था और उसी से शुरू हो गई थी ये नई पटकथा। जफर इकबाल ने इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया को BJP में लाने में जफर इकबाल की भूमिका को ऐसे भी समझा जाता है कि कल होली के मौके पर जब प्रधानमंत्री आवास में ज्योतिरादित्य सिंधिया की प्रधानमंत्री से मुलाकात हुई तो तब जफर इकबाल भी मौजूद थे। इतना ही नहीं, गृहमंत्री amitshah के साथ भी जफर इकबाल देखे गए हैं। पूरे राजनीतिक घटना चक्र के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इस्तीफा दे दिया है, बल्कि congress के 22 विधायकों ने इस्तीफा देकर राजनीति का एक नए खेल खेला है। उसके बाद congress आलाकमान इस पूरे मामले पर नजर रखने के लिए पार्टी अध्यक्ष soniagandhi ने भी अपने सिपहसालारों को लगा दिया है। तो अब एक बार फिर मध्य प्रदेश में राजनीति का एक बड़ा खेल खेला जाने वाला है। congress और BJP की अब चिंता है कि कैसे विधायकों को रोका जाए अपने पाले में और उनको छुपाने का, उनको अपने साथ लाने की अब एक नई कवायद शुरू हो गई है। तो राजनीतिक घटना चक्र तेजी से बदल रहा है और आप राजनीति की हर छोटी बड़ी खबर को देखने के लिए Arth Parkash TV देखते रहिए और मुझे दीजिए अनुमति।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।